आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न है, ठोस रिक्त स्थान होती है। दोस्तों हमें बताना है कि ठोस क्या होता है, ठीक है। तो अब हम ठोस की बात करें, ठोस क्या है दोस्तों? पदार्थ की एक अवस्था, ठीक है। ठोस क्या होता है? पदार्थ की एक अवस्था, ठीक है दोस्तों। पदार्थ की अवस्था तीन भाग में बांटी गई, भौतिक आधार पे तीन भाग में बांटी गई, ठोस, द्रव और गैस। तो हम बात करें यहाँ पे ठोस की, तो ठोस क्या है? ठोस यानी कि जिसका कोई, जिसका आकार और आयतन दोनों ही निश्चित हो और सीमाएं क्या हो, स्पष्ट हो दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ क्या है कि ठोस पदार्थ के आकार और आयतन निश्चित होते हैं, अर्थात सीमाएं क्या होती है, स्पष्ट होती है। उसी प्रकार यदि हम और बात करें तो ठोस क्या होता है? ठोस की प्रकृति बहुत ही दृढ़, दृढ़ और कठोर होती है, ठीक है, कठोर होती है, होती है। अर्थात इनके कण जो होते हैं दोस्तों, ठोस के कण बहुत ही पास पास व्यवस्थित होते हैं, कण पास पास होते हैं, ठीक है। अर्थात यदि हम ठोस की उदाहरण ले लें, ठीक है दोस्तों, ठोस का उदाहरण मान लेते हैं कोयला, कोयला, लोहा, लकड़ी, ये सब क्या है दोस्तों, उदाहरण है इसका, ठीक है, आदि। तो ये क्या है, यानी कोयला क्या होता है दोस्तों, यदि हम इस पे बहुत अधिक बल का प्रयोग करते हैं तो क्या होता है, ये टूट जाता है, किंतु ये अपने आकृति में परिवर्तन नहीं करता, इसलिए कोयला क्या है, ठोस पदार्थ में आता है। उसी प्रकार हम बात कर रहे हैं दोस्तों, तो पूछा गया ठोस रिक्त स्थान होती है, तो ठोस क्या होता है, इसके कण पास पास होते हैं, अर्थात इसमें अंतराणुक बल सबसे प्रबल होता है, ठीक है, अंतराणुक बल सबसे अधिक प्रबल होता है क्योंकि इसके कण बहुत पास-पास होते हैं, अर्थात अंतराणुक बल क्या करता है, कणों को बांध के रखता है, अधिक प्रबल होता है, अधिक प्रबल होता है। क्यों होता है दोस्तों? क्योंकि इसकी संपिंडता नगण्य होती है, ठीक है, संपिंडता नगण्य होती है, नगण्य होती है। अर्थात क्या हो गया दोस्तों, ठोस एक असंपिंडित होता है, ठीक है। ठोस क्या होता है, असंपिंडित। असंपिंडित यानी संपिंडता से क्या समझते हैं दोस्तों हम, संपिंडता यानी कि बाहरी बल के लगने से पदार्थ के कणों का समीप आ जाना, पदार्थ के इस गुण को संपिंडता कहते हैं। अर्थात ठोस में अंतराणुक बल प्रबल होता है जिसके कारण उसकी संपिंडता नगण्य होती है। तो यानी कि ठोस क्या हो गया दोस्तों, असंपिंडित, ठीक है, संपिंडित।
तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? हम इसे एक बॉक्स में लिख लेते हैं। ठोस के बारे में हमने जान लिया, अर्थात ठोस क्या है? असंपिंडित होता है, क्योंकि इसकी संपिंडता नगण्य होती है। पिंडित, ठीक है, ये हमारा उत्तर हो गया दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।